हे गाइस, उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे और साथ ही साथ आपकी स्टडी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंग्लिश ग्रामर के टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है figure of speech. इसकी बात करेंगे या आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम और साथ ही साथ कह सकते हैं कि एकेडमिक एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करें figure of speech के बारे में। कह सकते हैं कि इंग्लिश ग्रामर का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें आपका पहले नंबर पे आता है सिमली, जिसको हिंदी में उपमा अलंकार बोलते हैं। तो सिमली क्या होता है, इसकी हम लोग डिफिनेशन को पहले जान लेते हैं कि सिमली होता क्या है। तो comparison is made between two different objects having at least one common things. इसमें बोला जा रहा है कि इसमें आपकी कंपैरिजन की जाती है, तुलना की जाती है बिटवीन टू डिफरेंट ऑब्जेक्ट, दो डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स के बीच आपकी कह सकते हैं तुलना की जाती है at least one common things, और उसमें एक कॉमन थिंग्स आपका रहता है। अगर हम इसके ट्रिक की बात करें कि कैसे हम लोग पहचानेंगे कि आपका यह सिमली है या कह सकते हैं उपमा अलंकार है, तो इसमें आपके सेंटेंस में कह सकते हैं कि सो, लाइक, एज, ये आपके तीन वर्ड जो रहते हैं आते हैं उस सेंटेंस में, जिसमें हम लोगों को कह सकते हैं कि figure of speech पहचानना रहता है। जैसे एग्जाम्पल की बात करें क्वेश्चन में, तो इसमें बोला जा रहा है कि which figure of speech is used in, इसमें आपका कौन सा figure of speech यूज किया गया है। एग्जाम्पल की बात करें तो बोला जा रहा है कि the night is dark as a black stone. तो यहाँ पे कह सकते हैं कि ट्रिक की हम बात करें तो, तो यहाँ पे कह सकते हैं एज आ रहा है, तो एज बेसिकली सिमली में आता है। तो हम लोग सिंपल सा लॉजिक की समझ गए कि आपका सिमली है और कंपैरिजन की जा रही है, कह सकते हैं कंपैरिजन की जा रही है कि द नाइट इज डार्क, जो आपका नाइट है डार्क है as black stone, black stone की तरह डार्क है। टू डिफरेंट ऑब्जेक्ट हैं और at least one common things के बीच इसमें आपकी कंपैरिजन की जा रही है। और साथ ही साथ कह सकते हैं कि ट्रिक्स में जो आ गया सो, लाइक और एज, ये आपका आएगा सेंटेंस में तो आपका सिमली हो जाएगा। तो सिंपल से आपको समझना है कि अगर एज आ गया तो आपका कह सकते हैं सिमली है और कंपैरिजन की जाती है दो डिफरेंट ऑब्जेक्ट के बीच में, एक आपके कॉमन थिंग्स की बात करते हैं। दूसरे नंबर पे आता है मेटाफोर, जिसको हिंदी में रूपक अलंकार बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है, comparison is made between two different objects without using any comparison word. इसमें बोला जा रहा है कि कंपैरिजन तो की जाएगी, तुलना तो की जाएगी, लेकिन विदाउट यूजिंग कंपैरिजन वर्ड, इसमें जो कंपेयरिंग वर्ड होगा उसके यूज नहीं किया जाएगा, तो वो आपका मेटाफोर हो जाएगा। इसके ट्रिक की बात करें, is, am, are, has, have, कह सकते हैं कि हेल्पिंग वर्ब या ऑक्सिलरीज वर्ब का यूज किया जाता है।
क्वेश्चन की बात करें तो which figure of speech is used in the camel is the ship of the desert. इसमें बोला जा रहा है कि जो आपका ऊँट है रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। तो इसमें आपके कह सकते हैं कि दो डिफरेंट ऑब्जेक्ट की आपको कंपैरिजन किया जा रहा है और साथ ही साथ इसमें कोई भी आपकी कंपैरिजन वर्ड के यूज नहीं किया जा रहा है। तो कह सकते हैं कि the camel is ship of the desert बोला जा रहा है कि जो ऊँट है आपका रेगिस्तान का जहाज है और किसी भी प्रकार से कह सकते हैं कि ऊँट जो है आपका शिप का वर्क नहीं करेगा। तो इसमें जो आपका कह सकते हैं कि figure of speech है मेटाफोर है। तो इसमें आपका ट्रिक्स यही है कि इसमें आपके हेल्पिंग वर्ब यूज किए जाते हैं या कह सकते हैं ऑक्सिलरीज वर्ब आते हैं, is, am, are, has, have, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। नेक्स्ट आपका थर्ड नंबर पे आता है पर्सोनिफिकेशन। इसको हिंदी में मानवीकरण बोला जाता है। अगर इसमें हम बात की जाए तो इसमें बोला जा रहा है giving human qualities to object और थिंग्स। इसमें बोला जा रहा है कि जो आपके नॉन लिविंग थिंग्स रहते हैं उनको आपके एक ह्यूमन क्वालिटी दी जाती है, मानवीकरण दी जाती है कि जैसे जो आपका निर्जीव चीज़ है उसको एक सजीव की तरह हम लोग प्रदर्शित करते हैं, पर्सोनिफिकेशन करते हैं। तो इसमें आपका ट्रिक यही है कि makes non human things seem humans. इसमें बोला जा रहा है कि आपके जो कह सकते हैं कि निर्जीव चीज़ है उसको हम लोग सजीव की तरह प्रदर्शित करते हैं, दिखाते हैं। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो opportunities knock at door but once. इसमें बोला जा रहा है कि अपॉर्चुनिटी जो होता है नॉक करता है दरवाज़ा आपका, बट एक बार ही ज़िंदगी में अपॉर्चुनिटी आपकी आती है। तो यहाँ पे जो कह सकते हैं कि अपॉर्चुनिटी है एज ए सब्जेक्ट की तरह ट्रीट हो रहा है, तो यहाँ पे आपका पर्सोनिफिकेशन हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है इसको पहचानने के लिए। नेक्स्ट वन आता है फोर्थ नंबर पे ऑक्सीमोरन। इसमें बोला जा रहा है इसका मतलब होता है हिंदी में विरोधाभास। एक आपके कह सकते हैं कि वर्ड रहेगा उसका नेक्स्ट दूसरा वर्ड जो रहेगा अपोजिट सेंस में रहेगा, तो एक पॉजिटिव रहेगा तो दूसरा नेगेटिव चीज़ों की बात करेगा। Two opposite qualities are added to the somethings. दो अपोजिट जो होती क्वालिटीज़ को प्रदर्शित करता है मोरन में। अगर इसके हम ट्रिक की बात करें तो अपोजिट वर्क होते हैं, एक दूसरे के विरोध में काम होते हैं। अगर एग्जाम्पल की बात करें इसके तो my friend is regularly irregular. इसमें बोला जा रहा है कि my friend जो है आपका रेगुलर भी है और इरेगुलर भी है, तो एक दूसरे के अपोजिट वर्ड्स भी आ रहे हैं और एक दूसरे के अपोजिट काम करने की प्रवृत्ति है इसमें। तो इस तरीके के आपके कह सकते हैं अलंकार को विरोधाभास बोलते हैं, कह सकते हैं कि figure of speech को ऑक्सीमोरन बोला जाता है। इसमें आपका फिफ्थ नंबर एपोस्ट्रोफी। इसका मतलब होता है कि संबंध का चिन्ह एक दूसरे से आपका रिलेशंस, इमोशंस, फीलिंग, ये सारी चीज़ें इसमें शेयर की जाती हैं। अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो बहुत ही सिंपल रहने वाला है, कह सकते हैं। इसका जो ट्रिक है कह सकते हैं एक्सक्लेमेशन साइन दिखता है, या कह सकते हैं कि भाव को प्रकट करता है, अपने मन की भावों को प्रकट किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल की अगर हम बात करें ओह डेथ कम सून, तो यहाँ पे जो आपका एक्सक्लेमेशन का साइन है कह सकते हैं, इसी से हम लोग पहचान लेंगे कि ये बेसिकली आपका एपोस्ट्रोफिस है। तो इसमें आपका बहुत ही सिंपल है।
सिक्स नंबर अल्ट्रेशन, इसको बोलते हैं हिंदी में अनुप्रयास अलंकार बोलते हैं। बहुत ही सिंपल रहने वाला है। इसकी बात अगर हम करें तो having the same consonant sound, इसमें आपके रिपीटेशन होती है, लेटर्स की बार बार रिपीटेशन होती है और एक ही तरह की आवृत्ति आती है। कह सकते हैं कि जैसे हिंदी की बात करें तो तरनी, तनुज, तट, तमल, ऐसे इस चीज़ों की बात की जाती है कि एक ही तरह की आवृत्ति है, बार बार एक आपका वर्ड जो है रिपीट किए जाए और साथ ही साथ सेम ध्वनि भी उत्पन्न हो उससे। जैसे एग्जांपल की अगर हम बात करें तो I saw sea shells at the sea shore, तो यहाँ पे आपकी एक ही वर्ड की बार बार कह सकते हैं रिपीटेशन हो रही है और उसकी सेम साउंड भी आ रही है। तो इस तरीके के Figure of Speech को अल्ट्रेशन बोलते हैं, बहुत ही सिंपल है। नेक्स्ट और कह सकते हैं लास्ट है सेवेंथ नंबर हाइपरबोला। इसका मतलब होता है कि अतिशयोक्ति अलंकार, जिसमें आपकी बढ़ा चढ़ा के किसी चीज़ की वर्णन की जाए। इसमें आपकी बहुत चीज़ों को बढ़ा चढ़ा के वर्णन किया जाता है। होता है गिव एक्साग्रेटेड स्टेटमेंट, मतलब बहुत ही ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के वर्णन करना किसी भी चीज़ों का। एग्जाम्पल की बात करें तो बढ़ा चढ़ा के वर्णन किया जाता है, बेसिकली कह सकते हैं she wept oceans of tear, मतलब वो इतना रोई कि समुद्र की तरह आंसू उसके हुए। तो यह बहुत ही बढ़ा चढ़ा के वर्णन किया जा रहा है। कह सकते हैं कि she wept oceans of tear, समुद्र के इतना वह रोई। बहुत सारे कह सकते हैं एंट्रेंस एग्जाम में और साथ ही साथ एकेडमिक क्लासेस में भी पूछे गए हैं। हाइपरबोला से बेसिकली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इंपॉर्टेंट आपके Figure of Speech में कंसिडर किया जाता है। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा, तो अपने मित्रों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस तरीके की वीडियो के लिए चैनल को Subscribe कर सकते हैं। धन्यवाद मित्रों, जय हिंद, जय भारत।